बच्चों, अब हम आगे दसवां अध्याय पढ़ेंगे, pandvon ki Raksha. अब लाक्षागृह से बचकर पांचों पांडव अपनी माता कुंती के साथ एक घने जंगल में पहुंच गए। चलते चलते वो एक चक्रा नगरी में जहाँ पहुँचे, उन सबने ब्रह्मचारियों का वेश धारण किया और ब्रह्मचारियों का वेश धारण करके वो एक ब्राह्मण के घर पर रहने लगे। वे वहाँ पर भिक्षा मांगकर गुजारा कर रहे थे। इस भीख से भीम की भूख नहीं मिटती थी। बच्चों, आपको पता है ना, क्योंकि भीम सबसे अधिक खाना खाते थे, क्योंकि भीम को भूख ज़्यादा लगती थी। उसी नगरी में बकासुर नाम के राक्षस ने बहुत ही आतंक मचा रखा था। अब नगरवासियों ने ये फैसला लिया कि एक एक दिन करके एक एक घर वाले बकासुर के लिए भोजन भेजेंगे। आज उस ब्राह्मण की बारी थी जिसने पांडवों को शरण दी थी। उस ब्राह्मण की एक ही संतान थी। अब वो ब्राह्मण बहुत दुखी हुआ। ब्राह्मण और उसकी पत्नी जोर जोर से रो रहे थे। इतने में पांडव आए और उनसे उन्होंने रोने का कारण पूछा तो ब्राह्मण ने सारी बात बताई। पांडवों ने उन्हें सांत्वना दी कि सांत्वना का अर्थ होता है बच्चे धीरज बंधाया कि ब्राह्मण वर, आप घबराइए मत, हमारे होते हुए आपका कोई कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। भीम ने कहा कि मैं आपके पुत्र की जगह जाऊंगा और क्या है, उस राक्षस से लड़कर मैं उसे मार मिटाऊंगा। तेरह वर्ष से वह राक्षस प्रजा को तंग करता आ रहा था, लेकिन वहाँ के राजा ने अपनी प्रजा की किसी प्रकार से रक्षा नहीं की। अब भीम ब्राह्मण के बेटे की जगह भोजन लेकर गुफा के पास पहुंच गए, जहाँ पर बकासुर रहता था। भीम सारा भोजन धीरे धीरे करके खुद खा जाते हैं। अब राक्षस इंतजार करता रहता है कि अब तक कोई आया नहीं। इसी इंतजार करते करते वो क्या है, गुफा से बाहर आ जाता है और बाहर आकर देखता है कि एक मोटा सा बलवान पुरुष जो उसके लिए भोजन लाया था वो खुद ही खाए जा रहा है, खुद ही सारा भोजन खा गया। अब राक्षस को बहुत गुस्सा आया। बकासुर गुस्से से भीम पर झपटता है। जब भीम पर कोई असर नहीं होता तो वह एक पेड़ उखाड़कर भीम पर ही फेंक देता है। भीम उसे ठोकरें मिरा मारकर गिरा देता है और एक ही बार में क्या है, उसे ज़मीन पर पटक कर मार गिराता है। अब बकासुर मर जाता है। भीम उसकी लाश को लेकर नगर के द्वार तक घसीट कर लाता है ताकि लोगों को पता चल सके कि राक्षस मारा गया है और लोग क्या है, भय मुक्त हो जाएं और चैन से अपना जीवन व्यतीत अर्थात बता बिताना शुरू करें।
भीम ने माता कुंती को सारी बात बता दी। अब नगरवासियों को उस राक्षस से छुटकारा मिल जाता है। बच्चों, अब आपको लाख के घर के बारे में और pandvon ki Raksha के बारे में अच्छे से समझ आ गया होगा। धन्यवाद।